अरे जब से शादी हुआ, जब से पैदा हुए तब से कभी किसी का प्यार नहीं जानते हैं। माई बाप, भाई भौजाई, बहिन, जे जेकरे साथे जिंदगी भर रहे के उथू सोचली तेकर प्यार ना जल्दी। हमेशा दस दिन ना भीतर रहे कि हम कहिया मार खात रही नहीं। दसों दिन ना बीते कि हम कहिया नहीं मार खाई।
दोस्तों, गुस्से में इंसान उस राह पे चले जाता है जिस राह पे जाने के बाद इंसान कभी लौट के वापस नहीं आ सकता है। लेकिन गुस्से में लोगों को यह सोचना चाहिए कि यह जिंदगी बहुत ही अनमोल है। किसी भी व्यक्ति को जीवन एक बार मिलता है, इसे अच्छे से जीना चाहिए, गुस्से पे कंट्रोल करना चाहिए। दोस्तों, जिस तरह से आज मालती चौहान और विष्णु राज के बीच में थोड़ा सा मनमोटाव हुआ है और उस मनमोटाव के कारण मालती चौहान बार बार अपने आप को उस राह पे जाने की बातें कह रही है जिस राह पे जाने के नाम से ही इंसान थर थर कांपता है। दोस्तों, आज का डेट ऐसा है कि मालती चौहान का वीडियो देखने वाले का संख्या लाखों में नहीं बल्कि करोड़ों में है। अगर मालती चौहान को विष्णु राज छोड़ भी देते हैं तो मालती चौहान को कोई दिक्कत होने वाला नहीं है, क्योंकि किसी भी व्यक्ति को जीवन जीने के लिए रुपया की जरूरत पड़ती है और मालती चौहान को यूट्यूब से इतना रुपया आ जाएगा कि वो अपना जीवन यापन कर सकती है। इसीलिए मालती चौहान को इतना बड़ा कदम उठाने से पहले अपने चहेता जो उनके वीडियो का लगातार इंतजार करते हैं उनके बारे में भी सोचना चाहिए। आप लोग इस पूरे मामले पे क्या सोचते हैं? क्या मालती चौहान को इस तरह का गलत कदम उठाना चाहिए या नहीं? अपना एक राय कमेंट सेक्शन में बताएं और वीडियो सही लगा तो वीडियो को एक लाइक तो जरूर करें।